Hi friends, welcome back to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ पहाड़ी दाल की रेसिपी, जिसे गहत की दाल भी बोला जाता है। गौत, गहत, हिंदी में कुल्थी, हॉर्स ग्राम, बहुत से नामों से जाना जाता है। ये खाने में ना बहुत ही स्वादिष्ट होने के साथ साथ बहुत हेल्दी होता है। जिनको पथरी की बीमारी होती है वो इस दाल का ज़रूर सेवन करें। दाल को मैंने कुकर में बॉईल कर लिया है पहले ही। एक घंटा दाल को भिगोकर कुकर में नमक, पानी डालकर बॉईल कर लिया है। अब हम दाल को फ्राई करते हैं। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे सरसों का तेल टू टेबलस्पून, जीरा डालेंगे, हींग डालेंगे। हींग डालने से ना इसका स्वाद बहुत बढ़ जाता है। लहसुन डालेंगे, थोड़ा सा भून लेंगे और दो तीन लाल मिर्चें, खड़े लाल मिर्चें डालेंगे और पतला बारीक कटे हुए प्याज तीन से चार लेना है। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। अब इसमें डालेंगे थोड़े से हरे मिर्चें। मिर्चा अगर आप कम खाते हैं तो कम ही डालें। उसे तीन टमाटर का पेस्ट बना लेना है, क्योंकि टमाटर से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। अब इसमें डालेंगे मसाले, हल्दी डालेंगे स्वाद के अनुसार, धनिया पाउडर वन टेबलस्पून, जीरा पाउडर डालेंगे, नमक डालेंगे सॉल्ट टू टेस्ट, मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और ऊपर से थोड़ा सा काली मिर्च डालेंगे। और ये देखिए दाल को मैंने बॉईल करके रखा था और थोड़ा सा मैश भी कर लिया था, क्योंकि ये ना इसके दाने ऐसे रहते हैं, मैश नहीं होते हैं, तो थोड़ा सा करची से मैश कर लेना, जिससे कि दाल हमारी गाढ़ी बनेगी, स्वादिष्ट बनेगी। आप चाहें तो पतला भी बना सकते हैं, वैसे इसका सूप पिया जाता है पतली पतली दाल बनाकर। आपकी मर्जी, आप पतला दाल बनाना चाहें या गाढ़ा बनाना चाहें। और इसको एक उबाल आने तक पका लेंगे अच्छे से ढक्कन रखकर। और ये देखिए दाल हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही यम्मी डिलीशियस दाल बनकर रेडी हुई है। अब चाहें तो आप इसमें घी का तड़का भी लगा सकते हैं या ऊपर से घी डाल दें। तो मैं ले रही हूँ थोड़े से सरसों, लाल मिर्चा और वन टेबल स्पून घी और ऊपर से इसे डाल देंगे। सच में यकीन मानिए, राइस चपाती किसी के भी साथ खाइए, मज़ा आ जाएगा और इतना स्वादिष्ट बनेगा ना कि बार बार आप इसे बनाना चाहेंगे। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।